Hello friends welcome to my channel this is simplify with Jayashree कैसे हो आप सब? मैं बिल्कुल ठीक ठाक और आशा करती हूँ कि आप सभी भी बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और आज जैसे कि मैं किचन में आ चुकी हूँ और मैं बना रही हूँ लंच। तो यहाँ आज मैं बना रही हूँ Baingan का भरता और दाल और बाटी। तो बाटी की रेसिपी तो मैं किसी अगले वीडियो में दूँगी, लेकिन इस बार मैं अभी दे रही हूँ Baingan का भरता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, देख लेते हैं कि इंग्रेडिएंट्स क्या क्या लगेंगे उसमें। तो चलिए, तो Baingan का भरता बनाने के लिए यहाँ मैंने एक बैगन लिया था, उसको अच्छे तरीके से रोस्ट कर लिया था और ऊपर से स्किन पे ऑयल लगा लिया था। उसके बाद मैंने इसको रोस्ट किया और इसके अंदर मैंने भरी थी हींग, थोड़ी सी डाली थी और इसको अच्छे तरीके से रोस्ट कर लिया। देखिए कितना अच्छा पका है। और तड़के के लिए हमें चाहिए होगा एक प्याज, लहसुन, अदरक, इन दोनों को हम कूट के डालेंगे। मिर्ची, ये थोड़ी फीकी वाली है इसलिए मैंने यहाँ पर चार मिर्ची ली है और एक टमाटर। तो चलिए सबको उनको चॉप कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे सारे इंग्रेडिएंट्स तैयार हो चुके हैं। सभी मैंने चॉपिंग कर ली है, टमाटर को चॉप कर लिया है छोटे छोटे बारीक टुकड़ों में, प्याज को भी चॉप कर लिया है और मैंने बैगन का भी जो छिलका था ना वो निकाल लिया है और बाकी जो है छोटे छोटे पीस करके और उसको अच्छे से मैश करके रख लिया है बैगन को। और टमाटर मेरे चॉप हो चुके हैं, मिर्ची चॉप हो गई है, प्याज भी चॉप हो चुके हैं। तो यहाँ सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं एकदम तैयार हो गए हैं और अब मुझे है अदरक और लहसुन को कूटना है तो मैं उसे कूट लेती हूँ।
तो अदरक लहसुन कुट के एकदम तैयार हो चुके हैं। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं एक कढ़ाई ले रही हूँ और कढ़ाई में मैं ले रही हूँ सरसों का तेल। सरसों के तेल में जब भरता बनता है ना, बहुत ही टेस्टी लगता है, कभी ट्राई कीजिएगा। और अगर आप नहीं पसंद करते हैं, क्योंकि लोग नहीं खाते हैं सरसों का तेल, क्योंकि वो थोड़ा सा तीखा रहता है ना, इसलिए तो आप कोई भी नॉर्मल तेल यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ सरसों के तेल में बना हुआ भरता बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए, तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे खड़े गरम मसाले, जिसमें मैंने एक बड़ी इलायची, तीन चार छोटी जो काली मिर्ची आती है ना, वो ली है और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा लिया है। ये थोड़े से क्रैकल हो जाएँ, उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पर हरी मिर्ची और प्याज। तो अब हम प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे तेज़ आंच पे। देखिए यहाँ पर प्याज कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो गए हैं। और अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर एक चम्मच, मिर्ची पाउडर आधा चम्मच, हल्दी पाउडर वन फोर्थ टीस्पून और इन सब मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही हम डाल देंगे टमाटरों को भी, ताकि वो मसाले में और अच्छे तरीके से और पक भी जाएँ। तो अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगा देंगे ताकि वो टमाटर जो है सब कुछ अच्छे तरीके से पक जाए। करीबन एक से दो मिनट के बाद फिर हम देखेंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं। एक बार स्टर कर लेते हैं। ये देखिए। अब हम इसमें डालेंगे हमारे कुटे हुए अदरक और लहसुन और इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे।
थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि सारे मसाले आपस में घुल मिल जाएँ और मसाले फिर अच्छे तरीके से पक भी जाएँगे। अब हमें करीबन एक से दो मिनट के लिए फिर से पकने के लिए छोड़ना है तो ढक्कन ढक लग, लगा देंगे। करीबन एक से दो मिनट हो चुके हैं, हम हम चेक कर लेते हैं। एक बार और अच्छे से स्टर कर लेंगे। टमाटर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे बैगन, जो कि हमने मैश कर लिया था। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और बीच बीच में थोड़ा सा मैश भी करते जाएँगे चम्मच से। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। और जो रोस्टेड बैगन होता है ना, उसकी तो बात ही अलग होती है। बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही प्यारा उसका जो टेस्ट है ना, बहुत अच्छा आता है। तो आप इसे चाहें तो रोटी के साथ खा सकते हैं, पूड़ी के साथ खा सकते हैं और ये बाटी के साथ तो बहुत ही लाजवाब लगता है। तो एक से दो मिनट के लिए और ढक के पकाएँगे और फ्लेम जो है एकदम सिम पे रहने देंगे। यहाँ देखिए हमारा Baingan ka bharta बनके एकदम रेडी हो गया है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी Baingan ka bharta। I hope आपको पसंद आई होगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को, लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर करके बताइएगा कि आपने ट्राई किया तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी। और मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तो मैं आप सबसे अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलती हूँ। Thank you for watching, bye.